चार पे हैं, गेट नमबर जहां 4 से स्टाट होता है, वहां से ही यहां तक इस वक्त हम गेट नमबर 4 पे हैं लुम्बली नैपाल में यहां पर देखिए कहीं भी जगा नहीं है मोतर स्राइकल की पीछे कार की पार्किंग बनाई गए इस रोड़ पे बन गई है क्योंकि आगे एकदम पूरा जाम लगा हुआ है हम लोग भी गाड़ी अपना आगे ही पारकिंग करके आए हुए है उधर भी देखे तमाम गाड़िया लगी हुई है और इस बुद्पूर्मा के पाउन पर पर यहां पर हमको लगता है लाखों की भीड रही होगी अभी भी है क्योंकि जिधर जाओ उधर ही पारकिंग में तमाम गाड़िया खड़ी है लोगों का आना जाना बना हुआ है यह सामने मंदिर है यहां पर इधर भी यह यहां पर साइट लुम्बनी विकास पंसिल अनुसरण कर आगे भी है यहां पर देखिए सब जगां देखिए पूरा जाम लगा हुआ है और हम जा चल रहे हैं जहां पर भगवान बुद्ध के जर्म अस्थली की तरफ चल रहे हैं और यह सामने भी पसना ध्यान सेंटर बनाए गया है रास्ता जाता इस तरफ यह देखिए लुम्बनी विकास कोस का या मैब बनाए गया है कह आगे यहां पर एक दिवाल पत्थरों पर लिखा गया है सुन्दर लेख से उसको भी हम आपको दिखाएंगे और यहां पर समय है सुबा आठ बजे से साम पांच बजे तक का कुलोज टाइम दिया गया है यह टॉयलेट है यहां बनाए गया है कोई भी टॉयलेट आजा सकत है और इस सामने हम चलने हैं जहां पर दीप जलता रहता है यह देखिए यहां पर सांती दीप कर अस्थान पर हम लोग पहुंच चुके हैं यह से भी हम जा रहे हैं सामने बाल बुद्धा है कि अबढ़ी दर्सन करेंगे आज अपने चैनल के माद देम से लोगों दिखाए करेंगे भी हम जो दर्सक हमारे चैनल पर अभी तक नहीं जुड़े हैं नया जुड़ना चाहते हैं वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन की घंटी दबाए इस वक्त हम लोग दीप सांती इस दूपा के यहां है यहां पर देखें दीप यह 24 घंटा हमेशा जलत रहें को इस वक्त हम फिर सामने दिखा रहे हैं आपको बाल बुद्धा की तश्वीर यहां पर पहुंच रहे हैं चल लें हैं अभी हम भगवान बुद्ध के जन्म अस्थिली पर वहां पर भी जाएंगे वहां पर दीप दान है इस समय उस जगह की अभी हम आपको लाइब दिखाएंगे, हम चल रहे हैं वहाँ पर यहां पर देखिए, सामनेर विछ चुड़ी भी है, यह सामनेर विछ चुड़ी बर्मा के लग रही है, यहां पर देखिए, हमारी बीच में यह काफी लो, देखिए यहां पर यह हम बाल बुद्धा परतिमा के पास पहुंच चुके हैं यहां पर और यह देखिए जितने भी ग्राउंड सामने भी आप देखिए यहां पर पूरी एकदम भीड़ है बहुत भीड़ है यहां पर इस वक्त हम आपको अपने कैमेरे में कायद कर रहे हैं यह आप देखिए यह सामने हम आपको दिखा रहे हैं भागार बुत की जम आस्थली से ले करके यहां तक आपको यह देखिए इस दीप सांती इस्टूप के सामने भी देखिए यहां पर काफी लोग दिखाई दे रहे हैं नजर आ रहे हैं हम अपने चैनल के माध्यम से दिखाएंगे यह आपका आज बुत्पूर्मा के पाउन पर यहां पर देखिए सामने भी छुड़ी भी हैं यहां पर हम चलने भागवान बुत के जन्म अस्थली पर इस समय वहां पर दीबदान होने जा रहा है अहां पर देखिए कितनी भीड है इस समय इस वक्त यह हम ले चलने हैं अभी आपको वहां के भी पूरी ग्राउंड रिपोर्ट दिखाएंगे यह सामने देखिए अभी रात को य इहां पर हम चलना हैं अगर सामने देखे कितनी भीड है इस भीड को आज बूर्ण के पाउंड पर यहां पर कितनी भीड लगी हुई है एस सामने हम आपको दिखाएंगे और यह आप देखे यहां पर लिखा गया है लुंबनी रात को लाइट एसे जलती है कि इतना सुन्दर लगता है दोनों तरफ आमने सामने लिखा गया है लुंबनी पीछे हम दिखा रहे हैं देखे काफी संख्या में लोग आ रहे हैं भगवान बुद्ध के जन्म अस्थली पर दर्शन करने के लिए चल रहे हैं हम भी सब्सक्राइब दर्शन करने के लिए दिवदान का कायरकरम आयुजित किया गया है वहां की भी पूरी ग्राउंड रिपर्ट आप तक पहुंचाएंगे से पर और यहां देखे दोनों तरफ जील बनाए गये हैं बहुत अच्छा ठंडा ठंडा यहां लग रहा है इस पानी जैसा कमल के फूल भी खिले हुए हैं अलग-अलग रंग में हैं नीला भी है और भी कमल दिखाई दे रहे हैं वह सबसे ज़्यादा नीला कलर में इसमें दिखाई दे रहा है और हम चल रहे हैं भगवान बुद्ध के जन्म अस्थल पर दर्शन करने के लिए वहां पर लुम्बनी में बुद्ध को चाहने वाले यहां पर इस समय चल लें देखिए यह चोटी सी गुड़िया है और यहां पर यह देखिए यहां पर यह सामने दिखाई है हेलो हेलो देखिए और हम यहां देखिए दर्शन करने के लाइन लगी हुई है बहुत लंबी लाइन है यहां पर टिकेट काउंटर आज फिर है फिलहाल और यह लाइन देखिए दर्शन करने के लिए है बहुत लंबी लाइन है और हम आगे भी दिखा रहे हैं चलते रहो चलते रहो यह और देखिए बहुत लंबी लाइन है यहां पर कने के लिए साम का वक्त है आपका साड़े साथ श।S 6 बज रहे हैं अब दर्षन करने के लिए अब लाइन लगा हूय है जो गो अनंदर अभी दीब्दान होने जा रहा है आज इस बुढ्डा के पान पर हो हम सामने लो कहें हैं यहां पर हम दिखा रहे हैं सामने सामने लिए सिधा देखते हो यह देखिए बहुत लंबी लाइन है और यहां पर दर्शन करने के लिए यहां पर बहुत लंबी लाइन लगी हुई है कि हम लोग चल रहे हैं कि यहां पर देखिए लाइन लगाई गई है आज यहां पर टिकेट फिरी है धम अन्वायों के लिए यहां पर यह हम इसकी जुए इसकी फिलिच आओ धर यहां इसर आओ इधर आओ इधर आओ इधर बीड़ दिखाओ इधर बढ़िया अच्छी यह यहां पर देखें और यह आपको यहां पर भगवान बुद्ध के जन्वा स्तिलिफ दुबारा हम आपको दिखाना चाहते हैं इस वक्त सामका साड़े छे बज रहे हैं और यहां देखिए बहुत भीड लगी हुई है और अभी लोगों को दर्शन करने के लिए हम आपको अपने चैनल के माध्यम से कब्रेश क करके दिखा लाइन सामने केमरा जाना घूमाइए मायदेवी मंदीर में धर्शन करने के लिए कि पुद्री लमबी लाइन है इस वक्त 예 यहाँ पर देखिए और सुबा से ही इसी तरह है और इसमें और भी लाईनें बढ़ गई है और यह आप देखिए और वहां पर देखि चल रहे हैं आपको दिखाते हैं यह हम भगवान बुद्ध के जन मस्तली पर हैं यहाँ पर देखे कैसे दीब जल रहे हैं यहाँ पर रोशनी कैसे की गई है अब यह थोड़ा जैसे अधेरा होगा देखने कितना खुबसूरत लगेगा यहाँ पर जितने भी पार्क बना आए हैं पार्क के उपर भी लाइट रखी गई है देखे हरी हरी लाइट या जगमगा रही है और यहाँ पर देखे भी देशी भी खुल लोग है यहाँ पर अभी यह आपको दिखा रहा हूं यहाँ पर अभी दीब जला जाएगा यह कितना खुबसूरत लगेगा यह बगवान आए गये हैं सभी गार्डन में सभी जगह पर और हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं यह आप देखिए यहाँ पर we shall begin by simply closing the eyes gently do not force your eyes shut relax the whole muscle of the face relax your eyelids not to hold the eyebrows relax the muscle of the cheek both cheek and been uncomfortable and wearing a little smile the smile of containment then let the stream of relaxation what in your whole body relax and relax with the eye close you can feel that simply relax in the first hour first because any sight that I take would wide-break and stimulate our feeling and only you yourself can create peacefulness peacefulness arise from your inside not by others so to gain peace is firstly upon yourself and please do take a deep breath while gently in and slowly out within yourself and feel your experience and experience and experience being in the corners but for them feeling as if we are we are busy to this and play place and joy and realize seeing how the and how the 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 पुड़ा विन यसल्व, विशला कि बुड़ा विद बुड़ा से अविर्वा इंसे पुरोटां जिसे तर्द।। चबना अश्तर विद बुड़ा तर्थ।। each and every moment, you are with the Buddha, the mind becomes purer and brighter, the Buddha within. allow your mind to go deeper into the purity, deeper into the brightness, deeper into the hidden wisdom inside the mind. ये दिस्तैंआ में कृतियों वाई उख्याई निपका, आत शाट। ये देखिये हम ये हम इस वक हुआ ने व्हायांजे व्हात दौश्णिया वागवान बुद्धा गवाऑन चाह्अं. तालाब से नहलाया गया था उस जगा पर है बताया जाता है कि यही इसी जगा के पानी से उनको जब जन्म हुआ था उस समय यही के पानी से उसको भगवान बुद को नहलाया गया था आज उस तालाब के चारों तरफ दीप जलाये जा रहे हैं और यहां पर देखिए सबसे ज उपासक उपासका है यहां देखे काफी भीड है साम का वक्त है आपका साड़े छे बज रहे हैं और इस वक्त यहां पर देखे सभी लोग इस दीबदान में सामिल हुए हैं और अलग-अलग जगा से आये हैं हुए और हम आपको एपने चैनल के माधिम से दिखा रहे हैं यह देखे भगवान बुत के जहां पर जन्म हुआ था वताया जाता कि हम वह पर भगवान बुत का पएर पढ़ा था उस जगा को कैसे सजाया गया है यहांपर कैसे यहां पर दीब जलाये जा रहे हैं देखे इस सब्कूल के नाम से जाना जाता है और यहां पर हम लुंबनी नियपल से इस वक्ट देखीए, यहां पर काफी लोग हैं यह आपका ग्राउंड रिपोर्ट हम आप तक पहुचा रहे हैं इस वक्त यहां पर साम का वक्त है आप देखिये हमारे बीच में यहां पर पूरा लुम्बनी धम अन्वायों के से पूरा जमा हुआ है यहां पर अलग-अलग देश से लोग आए हुए हैं यहां पर और यहां आपको दिखा रहा हूं इस अपने चैनल क मादम से आप देख सकते हैं यहां बहुत भीड़ है यहां कम से कम चारों तरफ मिला करके पचास हजार से जादे लोगों की भीड़ होगी क्योंकि जहां देखो वहां पर ही भीड़ नजर आ रही है और आज बुद्पूर्मा के पाउनपर्प के अवसर पर हम आपको दिखा रहे हैं देखिए हमारे बीच में सिधान नगर नौगर की लोग भी आचिके हैं उपासक लोग यहां पर इस समय और अभी हम लोग कुछ समय में घर की तरफ जाएंगे क्योंकि आज हम लोग को रुपना नहीं कल सुबा निकलना है किस कार से और कहीं और जाना है यह देखि लोग का लोग का लोग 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 देखिए यहां पर इस वक्त हम लोग का दीरे दीरे समय हो रहा है जाने के लिए क्योंकि रात का वक्त है अब हमारे तीन लोग पता नहीं कहा है यह देखिए अभी भी भीड कतम नहीं हो रही है अभी भगवान बुद्ध के दर्शन करने लिए भीड खतम नहीं हो रही है यह भीड बहुत ही लंबी है एक किलोमीटर की दूरी हम लोग कर चुके हैं और आगे अभी और भीड दिखाई यही पड़ रहा है क्योंकि रात के समय यहां पर अच्छा लुक है देखने लाइक आगे खाईब में क्योंकि तो भाता को कि प्रश्चा यही बंद्दफ अच्छा अच्छा नहीं हरे लिए को नहीं अच्छा है ख्राइब खात्तु ऐस्टारश को फमेंचन के प्रश्चा श्रयां करेंता है जोगते हैं प्रिधल नहीं नहीं प्रुक है इंद तो अपनी अपनी